नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। आज हम पढ़ेंगे DISPOSAL OF FULLNESS IN GARMENTS TUCKS। Tucks के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं TUCKS के बारे में थोड़ा। कई परिधानों में डार्ट्स न डालकर TUCKS की सहायता से ही फिटिंग लाई जाती है। इनकी सिलाइयाँ अत्यंत ही महीन होती हैं। ब्लाउज, स्कर्ट, फ्रॉक आदि पर डार्ट के स्थान पर दो से तीन TUCKS देकर डार्ट को नियंत्रित किया जा सकता है। अधिकांश लोग TUCKS और प्लीट्स में अंतर नहीं समझते हैं, इन्हें एक ही मान लेते हैं, परंतु इन दोनों में पर्याप्त भिन्नता होती है। मूल अंतर यह होता है कि TUCKS बारीक होते हैं और परिधान की पूरी लंबाई एवं चौड़ाई में डाले जाते हैं, जबकि प्लीट्स की चौड़ाई ज़्यादा होती है और यह परिधान की पूरी लंबाई में नहीं लगाए जाते हैं। तो ये था हमारा TUCKS। TUCKS और डार्ट्स ये सारी चीज़ें क्या हैं जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं? ये हैं सिलाई के टाके। ये जो सिलाई में या हमारी जो अब हम कुछ कपड़ा या परिधान तैयार करते हैं तो उसमें सजावट, सुंदरता, आकर्षण को पैदा करने के लिए ये टाके लगाए जाते हैं। TUCKS के प्रकारों के बारे में भी देख लेते हैं। TUCKS के कुछ प्रकार हैं, देखते हैं। पहला प्रकार है हॉरिजॉन्टल TUCKS, दूसरा प्रकार है वर्टिकल TUCKS, तीसरा है चेक TUCKS, चौथा है डायगोनल TUCKS, पांचवा है कॉर्ड TUCKS एंड छठवां है other decorative TUCKS। Horizontal TUCKS मतलब अनुप्रस्थ, मतलब आड़ा। तो जब TUCKS को हम आड़ी दिशाओं में डाल दें तो इसे अनुप्रस्थ TUCKS कहेंगे। इससे बने परिधान में चौड़ाई का भ्रम उत्पन्न होता है। अनुप्रस्थ मतलब आड़ा, तो जब हम TUCKS को आड़ी दिशा में डालेंगे तो उसे हम कहते हैं अनुप्रस्थ TUCKS। हमारा दूसरा प्रकार है वर्टिकल TUCKS, यानी कि लंबवत मतलब खड़ा। जब TUCKS, TUCKS जो वस्त्र की लंबाई वाली दिशा में डालते हैं तब इसे लंबवत TUCKS कहेंगे। इससे परिधान में लंबाई का भ्रम उत्पन्न होता है। तीसरा TUCKS है चार खानों वाला TUCKS, यानी कि चेक TUCKS। चेक, चेक की जैसे शर्ट पहनते हैं, चेक के कई सूट आते हैं, तो चेक वाली डिजाइन रहती है जिनमें चार खाने होते हैं, चार खाने वाले TUCKS। TUCKS जब TUCKS लंबाई और चौड़ाई वाले हिस्से में बनाए जाते हैं तब इसे चार खाने वाले TUCKS कहते हैं। इन सभी TUCKS की दूरियां समान ही रखते हैं, तभी ये TUCKS सुंदर दिखाई देते हैं।
चौथा TUCKS का प्रकार है डायगोनल टस्क, यानी कि तिरछा। डायगोनल मतलब तिरछा। जब TUCKS डालते हैं तो कपड़े को तिरछा पकड़ना पड़ता है तथा मशीन से टाका लगाना पड़ता है। इस TUCKS को लगाते समय काफ़ी सावधानी रखनी पड़ती है, क्योंकि TUCKS को तिरछे कपड़े में डालने में थोड़ी असुविधा होती है। हमारा पांचवा प्रकार है कॉर्ड TUCKS, मतलब कॉर्ड मतलब डोरी वाले टस्क, TUCKS. तो इन TUCKS को बनाते समय पतली डोरी का प्रयोग करते हैं। मुड़े किनारों के बीच में डोरी लगाकर बिल्कुल सटाकर पास पास सिलाई कर देते हैं। डोरी TUCKS में से नहीं निकलने पाए, इसके लिए डोरी के नीचे वाले छोर पर गांठ लगा देते हैं। ये TUCKS देखने में अत्यंत ही मोहक, लुभावने एवं ऐश्वर्यशील, ऐश्वर्यशाली दिखाई देते हैं। सोफा कवर, कुशन कवर, गद्दियां आदि में इस तरह के TUCKS लगाए जाते हैं। तो क्या थे ये? डोरी वाले टस्क, मतलब कॉर्ड TUCKS. अब हमारा लास्ट और अंतिम है अन्य सजावटी TUCKS, मतलब छठवां जो प्रकार है वो है हमारा अन्य सजावटी TUCKS के बारे में देख लें। अदर डेकोरेटिव TUCKS कौन कौन से हैं? इस तरह के TUCKS पूरे परिधान में ना बनाकर बीच में ही छोड़ देते हैं। छूटे हुए भाग को मोती, कोड़ी, घुंघरू, सीप, शंख या अन्य चीज़ों को लगाकर सजा देते हैं। ऐसे TUCKS अक्सर बाजू पर कुर्ते के निचले हिस्से में तथा गले के पास में बनाए जाते हैं। इन TUCKS का काम क्या होता है? सुंदरता प्रदान करना, मतलब सजावट का काम करना। इसलिए इन्हें सारे परिधान में नहीं बनाते, बल्कि बीचों बीच बना देते हैं, ताकि कुछ ऐसी चीज़ों से सुंदरता का आभास हो या सुंदरता का सुंदरता प्रतीत हो। तो ये थे हमारा अंतिम प्रकार, अन्य सजावटी TUCKS. तो स्टूडेंट, आज हमने पढ़ा TUCKS के बारे में। उम्मीद करती हूँ आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।